नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मोटापा एक बहुत बड़ी समस्या आज के जीवन में सभी के लिए है। यदि आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं और अपनी कोशिश में सफल नहीं हो पा रहे हैं तो आपको यह देखना होगा कि आप अपने खाने में क्या शामिल करते हैं, यानी क्या खाते हैं, क्या नहीं खाते हैं। यदि आप चाहते हैं कि Ghar Ka Vaidya चैनल के आगे आने वाले वीडियो आपके नोटिफिकेशन और ईमेल के थ्रू आते रहें तो आप ये सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए जो आपके इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है, और उसके बाद इस बेल की घंटी को दबाएं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। इसके लिए आपको यदि समझ में नहीं आ रहा है तो वज़न कम करने के लिए आप क्या खाएं क्या नहीं खाएं इस बारे में परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम आपको यहाँ पर यह बताएंगे कि हमारे देश में खाने की जो चीज़ें पाई जाती है उनमें से कौन-कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल कब किया जाए जिससे कि आपका वज़न घटाने में मदद मिले। ज़्यादातर हम भारतीयों को अपने खाने को नियंत्रित करने में मुश्किल इसलिए आती है क्योंकि हमारे खाने में कार्बोहाइड्रेट और चीनी की मात्रा अधिक होती है और हम अधिक आलू, चावल और मिठाई भी खाते हैं। साथ ही हमको स्नैक्स खाना बहुत पसंद होता है और हम नमकीन और भुजिया खाए बिना तो एक दिन भी नहीं रह सकते हैं। मेहमान नवाजी और स्नेह के कारण हम अपने मित्रों और परिवार वालों को ज़्यादा खाने के लिए दबाव बनाते हैं। इन सब से हटकर हम प्रतिदिन अनिवार्य रूप से व्यायाम भी नहीं करते। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि ज़्यादातर भारतीय लोग मोटापे की समस्या से जूझते हैं। लेकिन इसका हल यह नहीं है कि आप भारतीय भोजन की जगह विदेशी भोजन लेना शुरू कर दें। आपकी रसोई में पाए जाने वाले खाद्य पदार्थ ही आपके भारतीय आहार योजना के लिए अच्छे हैं, जिनका सेवन करके आप वजन घटा सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं किस प्रकार हम क्या खाएं जिससे आपका वजन कम हो सके। दोस्तों सबसे पहले तो आपको ऐसे फैट का सेवन करना चाहिए जो फैट आपके वजन को घटाने में मदद करे, क्योंकि ये हार्मोन को सिंथेसाइज करने के साथ विटामिन के स्कोर कर को बनाने में, ठीक बनाने में और ऊर्जा प्रदान करने में हेल्प करता है। विशेषज्ञों का मानना है कि आपके खाने में पांचवा हिस्सा यानी 20% के आसपास फैट का होना चाहिए जिसमें पॉली अनसैचुरेटेड मोनोसाइट्स और ओमेगा थ्री फैटी एसिड शामिल होने चाहिए। अलग अलग भोजन के लिए तेलों के संयोजन का उपयोग करना चाहिए, जैसे जैतून का तेल, राइस ऑयल, सरसों का तेल, सोयाबीन, तिल, सूरजमुखी और मूंगफली तेल। साथ ही मक्खन और घी भी सीमित मात्रा में सेवन करना चाहिए। ट्रांस फैट से बचें, जो कि तले हुए चीज़ों में पाया जाता है। हमारे देश में जो हम रोज़ाना अपने किचन में आहार लेते हैं, वह वजन घटाने के लिए काम करता है। कोई भी खाद्य पदार्थ आपके शरीर को स्वस्थ रखने के लिए संपूर्ण कैलोरी और पोषक तत्व प्रदान नहीं कर सकता है। यही कारण है कि सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन और मिनरल्स के साथ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट से युक्त आहार लेने की सलाह दी जाती है। वजन घटाने के लिए सबसे अच्छा इंडियन फूड पांच प्रमुख खाद्य समूहों का संयोजन होता है, जैसे फल और सब्जियां, अनाज और दाल, मांस और डेयरी प्रोडक्ट्स, फैट और ऑयल। भोजन समूहों को विभाजित करना, कितनी मात्रा में क्या खाना चाहिए और किस समय खाना चाहिए, इसके बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है। हमें अपने खाने में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम करनी चाहिए। कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर की ऊर्जा का मुख्य स्रोत होता है और हमारी दैनिक कैलोरी की ज़रूरतों का आधा हिस्सा कार्बोहाइड्रेट से हमें मिलता है। हालांकि सही प्रकार के कार्बोहाइड्रेट का सेवन करना बहुत ज़रूरी होता है। सिंपल कार्बोहाइड्रेट रोटी, बिस्किट, सफ़ेद चावल और गेहूं के आटे में बहुत अधिक शुगर होता है। यह हमारे लिए हानिकारक हो सकते हैं। इनके बजाय जटिल कार्बल्स को चुनें, जिसमें पोषक तत्वों के साथ अधिक मात्रा में फाइबर भी पाया जाता है। फाइबर युक्त जटिल कार्बोहाइड्रेट धीमी गति से पचता है, जिससे आप लंबे समय तक पूर्ण महसूस करते हैं। इसलिए यह वजन कम करने के लिए अच्छा विकल्प हो सकता है, जिसके लिए आप बाजरा, ओट, रागी और ब्राउन चावल जैसी चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही आपको लेना होगा ऐसा आहार जो प्रोटीन से युक्त हो, यानी प्रोटीन से भरा हो। ज़्यादातर हमारे देश में रोज़ाना प्रोटीन की आवश्यकता को पूरा करने में लोग सफल नहीं हो पाते हैं। शरीर को टिश्यूज और मांसपेशियों, नरम हड्डी और स्किन के डेवलपमेंट में और उन्हें ठीक करने के साथ साथ खून के संचार में प्रोटीन की आवश्यकता होती है।
प्रोटीन से युक्त आहार आपको वजन कम करने में भी हेल्प कर सकता है, क्योंकि यह मांसपेशियों को बनाने में हेल्प करता है, जो कि वसा की तुलना में अधिक कैलोरी जलाती है। आपके अपने आहार का लगभग 30% आपको पूरे दाल, पनीर, चने, दूध, हरी सब्जियों, अंडे, सफ़ेद मांस या स्प्राउट्स के रूप में मिलना चाहिए। मोटापा कम करने के लिए आपको विटामिन से भरपूर खाना लेना चाहिए। हमारे शरीर के लिए vitamin A, vitamin E, vitamin B twelve, D, calcium और आयरन बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि यह चयापचय, तंत्रिका और मांसपेशियों के कार्य के साथ साथ हड्डियों के रखरखाव और सेल प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। मिनरल मुख्य रूप से वनस्पति मांस और मछली, नट्स, तिलहन, फलों और हरी पत्तेदार सब्जियों में पाए जाते हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि आपको प्रतिदिन 100 ग्राम हरी सब्जियों और 100 ग्राम फल का सेवन जरूर करना चाहिए। साथ ही यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आपको अपने भोजन में कुछ अच्छी आदतें बनानी होंगी, जिससे आपके वजन को कम करने में आपको मदद मिलेगी। इसके लिए आप दिन में केवल तीन बड़े भोजनों के बजाय नियंत्रित यानी कंट्रोल अमाउंट में दिन में तीन सामान्य भोजन और थोड़े-थोड़े अंतराल में कुछ हल्के स्नैक्स का सेवन करें और नियमित अंतराल पर भोजन करने से आप एसिडिटी और पेट के भारीपन की समस्या से छुटकारा पाएंगे और साथ ही आपको भूख भी जल्दी नहीं लगेगी। जंक फूड की आदत की जगह आप हेल्दी ब्रेकफास्ट का विकल्प चुनें तो अच्छा रहेगा। साथ ही आपको रात का भोजन आठ बजे तक खा लेना चाहिए, क्योंकि रात में पा, पाचन की गति धीमी रहती है, इसलिए देर रात खाने से आपका वजन बढ़ सकता है। पानी में कोई कैलोरी नहीं होती है, साथ ही पानी पीते रहने से जल्दी भूख भी नहीं लगती है। इसलिए आपका वजन कम करने के लिए रोज़ाना छः से आठ गिलास पानी जरूर पीना चाहिए। सभी व्यक्ति को, सभी व्यक्तियों को दिन में कम से कम पंद्रह ग्राम फाइबर की ज़रूरत होती है, क्योंकि यह पाचन और हृदय के स्वास्थ्य को, स्वास्थ्य के लिए हेल्प करता है। इसलिए ज़्यादा मात्रा में फाइबर युक्त आहार का सेवन करना चाहिए। इसके लिए आप अलसी के बीज, ब्रोकली, सेब, दाल, जई जैसी चीज़ों का सेवन कर सकते हैं। वजन घटाने वालों को क्या नहीं खाना चाहिए, इसके बारे में हम आपको जानकारी दे देते हैं।
जिम में वजन को कम करने के लिए बहुत अधिक एक्सरसाइज करने के बावजूद भी आपको यदि परिणाम नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब यह हो सकता है कि एक्सरसाइज या वर्कआउट जो आप कर रहे हैं, लेकिन उस आपका जो आहार है यानी खाना है उसमें कुछ गलतियां आपको हो रही हैं। तो इसलिए आप हमने जो आपको इस वीडियो में ऊपर बताया कि किस प्रकार से आप वज़न को कम कर सकते हैं अपने खाने में बदलाव करके, उन चीज़ों का आप सेवन करें तो आपका वज़न जल्द ही कम हो जाएगा यदि आपका वज़न ज़्यादा है। तो दोस्तों, यदि आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही नीचे कमेंट में अपने सुझाव लिखकर हमको बताएं, जिससे कि हम आगे इसमें कुछ सुधार कर सकें और साथ ही आपका क्वेश्चंस का, आपके सवालों का जवाब भी दे सकें। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात हो।